नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले बीए के हिंदी से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है बीए के छात्रों के लिए जिनका भी सब्जेक्ट हिंदी है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नई शिक्षा नीति पर आधारित सेमेस्टर प्रणाली पे भी आधारित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में। तो एक एक क्वेश्चन आप लोगों को ध्यान से समझना है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आप सभी एग्जाम के लिए, आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं और कोई ना कोई क्वेश्चन इस वीडियो से आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा, क्योंकि टॉप लेवल के। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते, बस एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को लास्ट तक अंत तक देखेंगे तो आपको पूरी समझ में आएगा एक एक क्वेश्चन और एक एक आंसर। ठीक है, पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, हालांकि इससे पहले यानी कि एक से लेकर चौदह तक नंबर क्वेश्चन के जो आंसर थे, आंसर क्वेश्चन सहित मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं। फिलहाल उसमें जो इंपॉर्टेंट थे मैं फिल्टर करके क्वेश्चन आप तक प्रोवाइड करता हूँ जो इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया? ध्यान दीजिएगा, फिल्टर करके सारे क्वेश्चन मैंने रखे हैं इस वीडियो में, तो ध्यान से समझेंगे। तो आप लोगों को इसमें आंसर में लिखना है, पढ़ते हैं आंसर क्या लिखा है। लिखा है कि हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने का सर्वप्रथम प्रयास, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फ्रांसीसी विद्वान गार्सा तातासी ने किया। ध्यान दीजिएगा, फ्रांसीसी विद्वान ने ठीक किया था, जिसका नाम था गार्सा दातासी ने किया। उन्होंने फ्रेंच भाषा में, ठीक है, ठीक है, स्तत्वार दाला, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, स्तत स्तत्वार दाला लिटरेतुर एंदुई ए हिंदुस्तानी नामक पुस्तक लिखा है। बहुत ही हार्ड है, तो आप लोग को इसे ध्यान में रखना है, इनका नाम याद रखना है कि सर्वप्रथम जो फ्रांसीसी विद्वान थे जिनका नाम गार्सा दातासी है, और इन्होंने फ्रेंच भाषा में जो इन्होंने रचना रची है नामक पुस्तक जो लिखी है, इसका नाम याद रखना है। ठीक है, और इसमें आगे बढ़ते लिखा फ्रांसीसी भाषा में होने के कारण इसका प्रचार कम हुआ, यानी कि ये जो फ्रांसीसी भाषा में थी इसलिए इसका प्रचार और जो प्रसार है वो कम हुआ। अगला पॉइंट है, इसी में लिखा है कि डॉक्टर लक्ष्मी सागर वर्षे, ठीक है, वर्षणे ने सन उन्नीस सौ तिरपन में इसका हिंदी अनुवाद किया। यानी कि ये जो फ्रांसीसी थे, इसका जो इनका जो पुस्तक थी, इस पुस्तक का जो हिंदी अनुवाद है वो लक्ष्मी सागर वर्षणे ने सन उन्नीस सौ तिरपन में किया था। तो ये याद रखिएगा। तो सबसे प्रयास फ्रांसीसी विद्वान इन्होंने किया, इन्होंने ये पुस्तक लिखी, उसके बाद इसका जो अनुवाद है इन्होंने इस सन में किया। ये याद रखिएगा, मोस्ट सिंपल सा आंसर है आप लोग, ठीक है, आई होप समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि आचार्य शुक्ल के अनुसार हिंदी साहित्य का, ठीक है, ठीक है, प्रत्यात्मक, ठीक है, प्रवत्यात्मक काल विभाजन प्रस्तुत कीजिए। यानी कि आचार्य शुक्ल यानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी का प्रवातात्मक काल विभाजन देखिए। तो चलिए देखते हैं क्या है।
उत्तर में लिखा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने गत 1950 वर्षों के इतिहास का प्रवृत्तियों के आधार पर निम्नवत विभाजन किया है। पहला है संवत 1050 से 1375 तक वीर गाथा काल, ध्यान दीजिएगा यह है रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार। दूसरा है संवत 1375 से 1700 तक भक्ति काल, संवत 1700 से 1900, ठीक है, 1900 तक रीत काल, संवत 1900 से आज तक गद्य काल। तो ये जो काल का विभाजन है वो रामचंद्र जी के यानी कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार है। तो इस पे आप लोगों को ध्यान में रखना है कि इसके अनुसार इस तरह विभाजन किया गया है काल का, ठीक है, वीर गाथा काल, भक्ति काल, रीत काल और गद्य काल। तो आई होप ये भी क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन प्रस्तुत कीजिए। यानी कि इसमें अभी तो आपने देखा ऊपर कि रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार था, अब यहाँ पर बात आ रही कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के द्वारा हिंदी साहित्य का इतिहास का काल का जो विभाजन है वो कैसे है उसके बारे में लिखिए। चलिए देखते हैं इसके बारे में भी। लिखा है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी साहित्य के इतिहास को निम्नांकित कालखंडों में विभक्त किया है जो कि निम्नवत है। चलिए पढ़ते हैं। पहला आदिकाल, लिखा है आदिकाल 1000 से 1400 ईस्वी तक, ध्यान दीजिएगा। दूसरा है पूर्व मध्यकाल 1400 से 1650 तक, ध्यान दीजिएगा पूर्व मध्यकाल 1400 से 1650 तक। और तीसरा है उत्तर मध्यकाल 1650 से 1850 ईस्वी तक। नेक्स्ट है आधुनिक काल 1850 से अब तक। तो ये रहा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार हिंदी साहित्य का इतिहास का विभाजन। आई होप ये भी आपको समझ में आ गया होगा पूरी तरह, ठीक है। एक दो बार वीडियो और देख लेंगे, क्वेश्चन को एक बार दो बार और समझ लेंगे तो गारंटी के साथ करता हूं कि क्वेश्चन आपके माइंड में सेट हो जाएगा और आंसर भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि आदिकाल के नामकरण की समस्या पर संक्षिप्त में प्रकाश डालिए। तो चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं। आदिकाल के नामकरण की जो समस्या है उसके बारे में संक्षिप्त परिचय या संक्षिप्त प्रकाश डालिए। लिखा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बारह रचनों को आधार रूप से प्रस्तुत करते हुए वीर गाथा काल का नाम स्वीकार किया था। ध्यान दीजिएगा, रामचंद्र शुक्ल जी ने बारह रचनाओं के आधार के रूप में प्रस्तुत करते हुए वीर गाथा काल नाम स्वीकार किया था। और नेक्स्ट पॉइंट है इसी में लिखा कि डॉक्टर ग्रियर्सन ने इसे चारण काल मिश्र, ठीक है, मिश्र बंधुओं ने प्रारंभिक काल, आचार्य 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 हजारी प्रसाद द्विवेदी और डॉक्टर रसाल ने आदिकाल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने संधिकाल एवं चरणकाल, राहुल जी ने सिद्ध सामंत काल तथा आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इसे वीर काल कहा। यानी कि सभी कवि और सभी लेखक के अनुसार अलग अलग ठीक है, काल के नाम, ठीक है, आदिकाल के नाम का नामकरण करते थे, ठीक है। जो आदिकाल था उसका सभी कवि अपने अपने अनुसार, लेखक अपने अनुसार पुकारते थे या फिर कहते थे। तो ये रहा उसके बाद समस्या का संक्षिप्त प्रकाश। आप लोग लिख देंगे कि ये इस काल को इस नाम से पुकारते थे या कहते थे, और ये कवि इस नाम से और ये लेखक इस नाम से, तो आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा कि आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियों पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए, यानी आदिकाल की जो प्रमुख प्रवृत्तियां थे उसके बारे में थोड़ा आप लोगों को लिखना है। यानी ये सारे क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय बेस के हैं तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बस थोड़े में ही लिख देना है, ठीक है। हंड्रेड क्वेश्चन यानी कि हंड्रेड वर्ड में, बस ज़्यादा नहीं जाना है। उत्तर है कि आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियां जो है वो निम्नवत या निम्नलिखित है, ऐसा भी आप लोग लिख सकते हैं, तो पॉइंट वाइज करके आप लिखेंगे। पहला है युद्धों का, ठीक है, लिखा है युद्धों का, ठीक है, सजीव चित्रण, कल्पना की अधिकता एवं राष्ट्रीय का अभाव, पहला हो गया, ठीक है। दूसरा इसी में हम देखते हैं, दूसरा है कि आश्रयदाताओं, ठीक है, आश्रयदाताओं की प्रशस्ति, रासो ग्रंथ लेखन, वीर श्रृंगार रस का चित्रण। तीसरा है प्रकृति चित्रण एवं जनसंपर्क की कमी, ऐतिहासिकता का अभाव। चार नंबर है प्रबंध एवं मुक्तक काव्यों की रचना, डिंगल और पिंगल भाषा का प्रयोग, रचनाओं में संदेशात्मकता, ठीक है। तो ये रहे, ठीक है, चार नंबर तक के प्रमुख, ठीक है, प्रमुख प्रवृत्तियां आदिकाल की। हम नेक्स्ट पे बढ़ेंगे। लिखा है नेक्स्ट पांच नंबर, लिखा है कि काव्याकार कल्प का सुंदर प्रयोग, दोहा, सोरठा, त्रिटका, तोमर, चौपाई, गाथा, आर्या, रोला, छप्पय, कुंडलिया आदि छंदों की सुंदर योजना। तो ये रही आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियां जो कि आपको एग्जाम के लिए कम से कम तीन से चार जरूर याद कर लेनी है या फिर समझ लेनी है, जिससे आप लोगों को पूरे अंक प्राप्त हो सके आपके क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन आए उसमें, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, लिखा है कि कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख कवियों एवं उनकी रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख कवि एवं उनकी क्या रचनाएं हैं। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर और आप लोग को बताते हैं आंसर इसका। उत्तर में आप लोग को लिख देना है कि कृष्ण भक्ति शाखा के, ठीक है, प्रवर्तक सूरदास जी थे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, कृष्ण भक्त शाखा के प्रवर्तक सूरदास जी थे। इस शाखा के प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाएं निम्नवत हैं या फिर निम्नांकित या निम्नलिखित हैं। तो पहला आप लोगों को सूरदास ही दिख जाएगा, पॉइंट वाइज आप लोग देख लीजिएगा। सूरदास, इनकी जो कृति है सूरसागर, साहित्य लहरी, सूरसारावली। नेक्स्ट है कुंभन दास, ठीक है, इनकी जो कृति है वो है पद संग्रह। नेक्स्ट है कृष्णदास, इनकी जो कृति है जुगलमान चरित, प्रेम तत्व निरूपण। नेक्स्ट है नंददास, इनकी कृति है अनेकार्थ मंजरी, रसमंजरी, रूप मंजरी। नेक्स्ट है छीत स्वामी, ठीक है, छीत स्वामी, इनकी कृति है पद पदावली। नेक्स्ट है चतुर्दा, ठीक है, चतुर्भुजदास, तो इनकी कृति है चतुर्भुज कीर्तन संग्रह। नेक्स्ट है श्री भट्ट, इनकी जो कृति है वो है युगल शतक। नेक्स्ट इसी में है परशु, ठीक है, परशुराम देव, इनकी जो कृति है वो है परशुराम सागर। तो ये रहे, ठीक है, कृष्ण भक्त शाखा के प्रमुख कवि एवं उनकी प्रमुख कृतियां। तो आई होप इस आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर भी आप लोगों को पूरी तरह समझ में आ गया होगा। कुछ नहीं, आपको सिंपल सा आंसर में लिखना है कि कृष्ण बाता के सब प्रवर्तक श्री सूरदास जी हैं, ठीक है। इस शाखा के जो प्रमुख कवि हैं उनकी रचनाएं निम्नवत हैं। बस आप लोगों को उनके नाम लिख के उनके आगे उनकी कृतियाँ लिख देनी है, बस चाहे पॉइंट वाइज करके चाहे कामा वाइज करके आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रीत काल में काव्य की कितनी धाराएं, ठीक है, प्रस्फुटित हैं, हुई है, नाम लिखिए या फिर नामोल्लेख, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। तो रीत काल में काव्य की कितनी धाराएं प्रतिष्ठित हुई हैं उनके नाम है। पहला हम आप लोगों को उत्तर में देखते हैं क्या लिखा है। रीत काल में काव्य की तीन धाराएं प्रवाहित हुई हैं जिनके नाम तथा विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला है रीतबद्ध, दूसरा है रीत सिद्ध और तीसरा है रीत मुक्त। तो ये रही प्रमुख तीन धाराएं, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि रीत का अर्थ स्पष्ट करते हुए रीतकाल के प्रतिनिधि कवि का नाम दीजिए या फिर लिखिए। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो ध्यान से समझेंगे, ठीक है। इसको लिखा है कि रीत शब्द रीड धातु से बना है जिसका, ठीक है, व्युत्पत्ति लभ्य अर्थ है गति मार्ग या प्रस्थान और रूढ़ अर्थ है पद्धति विधि आदि। सरस्वती कंठाभरण की ये पंक्तियां रीत शब्द की व्युत्पत्ति में सहायक हैं। तो ये रहा इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट आंसर। आप लोगों को याद रखना है कि रीति जो है शब्द है वो रीढ़ धातु से बना है जिसका व्युत्पत्ति लाभ्य अर्थ है गति मार्ग या प्रस्थान और ऋण अर्थ है जो है वो पद्धति विधि आदि है। सरस्वती कंठाभरण की ये पंक्ति रीत शब्द की ठीक है व्युत्पत्ति में सहायक है। इसमें जो एक पंक्ति लिखी गई आप लोग कह सकते हैं एक, एक जो सेंटेंस लिखा गया इसके बारे में पढ़ते हैं। लिखा है कि वेद भारतीकृत पंथा काव्य मार्ग इति स्मृतः रीड गतिविधि धातो सह व्युत्पत्ता रीति रुचेते। तो ये रही इसकी जो एक आप लोग कह सकते हैं कि आप लोग अपने भाषा में ये कह सकते हैं एक सेंटेंस है या फिर एक लोग आप लोग कह सकते हैं एक पंक्ति है, ओके। और इसमें लिखा है इसके जो प्रमुख कवि हैं वो है केशव, मतिराम, भूषण, बिहारी, देव, घनानंद, पद्माकर आदि। तो ये रहे प्रमुख कवि रीत, ठीक है, रीतकाल के।
तो इसके कवि आप लोग को समझ में आ गया होगा ये भी क्वेश्चन आई होप. चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि रीतकालीन कविता की विषय वस्तु पर प्रकाश डालिए। तो आंसर में आप लोगों को लिखना है कि इस काल की अधिकतर रचनाएं श्रृंगार परक रही हैं। इस काल में जो अन्य रचनाएं हुई हैं और जिनमें आराध्य के प्रति कवियों की भावनाएं मुखर हुई मुखर हुई हैं, वे भी अपने को संग्रहता के आवरण से बचा ना सकी। इस युग के प्रमुख कवि केशवदास बिहारी दास, ठीक है, इस युग के प्रमुख कवि जो हैं वो केशवदास, बिहारी जी, घनानंद, बोधा ठाकुर, मतीराम देव, सेनापति आदि हैं, ठीक है। तो इस जो काव्य, इस यानी कि रीतकालीन के जो कवि हैं, जो आप लोगों को मैंने बताया, ये जो हैं इसके प्रमुख कवि हैं। तो रीतकालीन कविता की जो विषय वस्तु है वो ज़्यादा आप लोगों को नहीं लिखनी है, उस पर प्रकाश डालने का मतलब ये नहीं कि ज़्यादा डिटेल में जाए, क्योंकि ये तो लघुत्तरीय का क्वेश्चन है, तो उसी हिसाब से लिखिएगा, जिस हिसाब से लघुत्तरीय क्वेश्चन है तो उस हिसाब से लिखिएगा, लघुत्तरीय आएगा तो उस हिसाब से लिखिएगा, विस्तृत आएगा तो उस हिसाब से लिखिएगा। तो कुल मिला के ये रहे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज की इस वीडियो के। आई होप आप लोगों को समझ में आए हैं। एक दो बार वीडियो और देख लीजिएगा, सारे क्वेश्चन और आंसर पढ़ लीजिएगा, तो पूरी तरह कह सकता हूं कि आपको पूरी तरह समझ में आ जाएगा, आपको एग्जाम में भी काफ़ी हेल्प मिलेगी इस क्वेश्चनों से जो मैंने आपको बताए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram का ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।